राधे राधे जी, मैं नेहा जोशी, स्वागत है आपका Joshi and Family में। आप सकुशल होंगे इसी आशा के साथ माँ भगवती से आपकी कुशलता की मैं प्रार्थना करूँगी। यह जो खरमास या Malmas जो 15 दिसंबर से लेकर 14 जनवरी तक लग चुका है, उसमें कौन से यह सरल उपाय करें जिससे कि शीघ्र विवाह से संबंधित जो किसी के परेशानी आ रही हो, वह वधु पक्ष हो या वर पक्ष हो, उसके किसी भी तरह की विवाह से संबंधित कोई अड़चन आ रही हो या ग्रह दशा जो कि विवाह में बेहद महत्वपूर्ण योगदान रखती है, विवाह के योग बनाती है, उनमें अगर यह कुछ प्रभावी उपाय किए जाए तो उन ग्रहों की दशा को अनुकूल किया जा सकता है। यह कुछ छोटे-छोटे से उपाय मैं लेके आई हूँ जो कि दैनिक जीवन में उपयोग किए हुए हैं और काफ़ी कारगर और प्रभावी हैं। इन छोटे से उपायों को करके आप अपने ग्रह दशाओं को मजबूत कर सकते हैं और एक माह के भीतर ही विवाह के जल्दी से योग बन जाते हैं। यह माता-पिता भी कर सकते हैं, साथ में जिनका विवाह ना हो रहा हो वह भी करें तो यह शीघ्र फल देने वाले होते हैं। माता-पिता के सामने बेटी बेटियों की सही विवाह पर सही समय पर शादी करना सबसे बड़ी चुनौती होता है। अक्सर देखने को मिलता है कि शादी की उम्र निकल जाती है और बेटा या बेटी के विवाह में नहीं हो पाता। जिस विवाह जिन युवाओं के विवाह में देरी होती है उनके ग्रह नक्षत्रों का बड़ा योगदान होता है। विवाह में सबसे बड़ी चिंता सही लड़के सही साथी के मिलने की भी होती है। यदि अरेंज मैरिज में अपनी पसंद की लड़की या लड़का मिल जाए तो वैवाहिक जीवन खुशनुमा तरीके से बीतता है। साथ में यह भी जान लेते हैं कि लड़कों में गुरु का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है ग्रह दशाओं में, साथ ही लड़कियों में शुक्र का होना बेहद मजबूत होना जो विवाह के योग हैं उनमें सबसे कारगर होता है। वह कौन से सरल से उपाय हैं जिनको इस खरमास में आप करके अपने इन ग्रह दशाओं को मजबूत कर सकते हैं और आने वाले समय में विवाह के झल जल्दी से योग बन जाए, ये सरल से छोटे-छोटे से उपाय करके। सबसे पहले एक उपाय बताना चाहूँगी। गुरुवार के दिन आप भले एक चांदी का कड़ा लीजिए या एक सरल सा कड़ा लीजिए, कोई भी जिसको हम चूड़ी या कोई भी आप, यह दोनों लड़के या लड़कियों पे दोनों पे बहुत प्रभावी होता है। गुरुवार के दिन हल्दी में एक बड़ा सा जो कंगन मैंने बताया चांदी का या कोई सा भी, उसे अपने हाथों से आप हल्दी के अंदर एक डब्बा हो कोई भी हो, उसके अंदर हल्दी के अंदर इसे रख दीजिए और अगले गुरुवार के दिन उसे निकाल के साफ सुथरे उस कपड़े से पोंछ के, लड़कियां तो इसे दाएं हाथ में धारण करें और पुरुष इस कड़े को बाएं हाथ में धारण करे, तो यह शीघ्र ही विवाह के योग को बनाना वाला होता है। इन उपायों को सच्चे मन से और पूर्ण विश्वास के साथ किया जाए तो यह विशेष फल देने वाले होते हैं। जब भी आप सुबह सूर्य को जल चढ़ाएं तो उसमें थोड़ा सा हल्दी और जो लाल रंग की रोली आती है उसे मिलाकर सूर्य को जल चढ़ाएं और सूर्य को ओम ओम सूर्य देवाय नमः इन मंत्रों का जाप करते हुए इस समय धनु राशि में जो ये सूर्य देव होते हैं वह सूर्य को मजबूत बनाकर, जैसा कि सूर्य को सभी देव ग्रहों का राजा माना जाता है और यह किसी भी जो हमारे ग्रह होते हैं उनको कमज़ोर अगर होते हैं तो सूर्य अगर मजबूत हो तो वह इन दशाओं को कुछ कम कर सकते हैं। तो जब भी आप सूर्य को जल चढ़ाएं तो उसमें हल्दी और रोली मिलाकर चढ़ाएं तो यह बहुत ही जल्दी विवाह के योग बनाने वाला होता है। इसके भी विवाह में बहुत अधिक अड़चन आ रही हो या विवाह से संबंधित किसी भी तरह की समस्या आ रही हो तो उसे एक आटा हो सकता है, वो कोई सा भी चावल का आटा ले लीजिए या गेहूं का आटा ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा हल्दी मिला लीजिए और साथ में उसमें गुड़ और चने मिला लीजिए और हर खरमास के हर दिन सुबह सुबह या तो संभव हो तो इसकी रोटी बना लीजिए या आप इसे इसी तरह कच्चा आटा भी गाय को खिला देते हैं तो इससे सारे ग्रह दोषों की जो दशा होती है वह मजबूत होती है। जैसा मैंने बताया, सूर्य सभी ग्रह दोषों की राजा होते हैं और सारे ग्रह दोष हमारे अनुकूल हो जाते हैं ऐसा करने से। तो आप रोज़ इस नियम को अपनाइए इस खरमास में और आपको परिणाम जल्दी ही सकारात्मक मिलेंगे। इस खरमास में आप विष्णु सहस्त्र नाम का जरूर पाठ करें। सुबह उठकर पूजा के समय हाथ में संकल्प लें और भगवान विष्णु से यह प्रार्थना करें कि जिस प्रकार से आप कृष्ण रूप में राधा के साथ थे और भगवान विष्णु आप माँ लक्ष्मी के साथ थे, उसी तरह से मुझे भी एक सुयोग्य वर या वधू की तलाश है जिसे आप पूर्ण कीजिए। हल्दी हाथ में लेकर संकल्प लीजिए और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करिए। और यह हर खरमास जो ये पूरा महीना है इसकी सुबह सुबह रोज करना है। यह भी एक विशेष फल देने वाला होता है और यह एक सारे हमारे ग्रह दोषों को दूर करने वाला होता है। यह उपाय आप ज़रूर करिएगा, यह बेहद कारगर होता है। जो ये हल्दी आप हाथ में धारण किए हो इसको आप तिलक ज़रूर लगा लें अपने माथे में या टीका लगा लें, यह बहुत ही फल देने वाला होता है। साथ में एक सरल उपाय और बताना चाहूँगी, जिनके भी विवाह संबंधी दिक्कत हो, सवा किलो पीली दाल और सवा किलो कच्चा दूध, जैसे मैं मैंने बताया, यह हर गुरुवार को या हर रविवार को अगर पूरे खरमास में किसी गरीब को दान में दे दिया जाए तो यह भी ग्रहों की दशा को विवाह संबंधित जो अनुकूल दशाएं हैं उनको बनाने में बेहद कारगर होती हैं। यह कुछ छोटे छोटे से मैं उपाय लेके आई हूँ। इनमें से आप पूरे इस खरमास में एक महीने के भीतर एक या दो उपाय भी इनमें से कोई सरल से करते हो जो आपकी दिनचर्या के अनुकूल हो, आप इनको काम में लेते हो तो आप देखिएगा इनके परिणाम आपको बहुत जल्दी मिलेंगे और विवाह के बहुत जल्दी योग बनेंगे। यह जो सारे उपाय मैंने बताए हैं यह बेहद कारगर हैं और साथ में इनको लड़की के माता-पिता या लड़की या वर या वधू जिसको जिसकी भी तलाश हो वह कोई भी अगर इनको करे तो यह बेहद प्रभाव देने वाले होते हैं। जैसे मैंने बताया ग्रह दशाओं का विवाह के संपूर्ण पूर्ण होने में और साथ ही विवाह के योग बनाने में एक विशेष रूप से ज्योतिष विद्या के अंदर बताया गया है और बेहद सरल और कारगर उपाय हैं जो कि घर की ही वस्तुओं से संभव हो सकते हैं। तो आप इन उपायों को ज़रूर करें और मुझे अपने कमेंट से ज़रूर बताइएगा कि इनके आपको कितने फल मिले हैं। माता भगवती आपकी सारी मनोकामना पूर्ण करें और आपको नवजीवन की बेहद शुभकामनाएं। इसी आशा के साथ जय माँ भगवती।